Welcome to GlamWorldTalks. हमने अपने पहले के वीडियो में ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को दे दिया था कि संडे को घर के अंदर नॉमिनेशन टास्क हुआ और उस नॉमिनेशन टास्क में छः लोग नॉमिनेट हुए। उस वीडियो में हमने आपको ये भी बता दिया था कि घर के अंदर किस तरह से इस नॉमिनेशन टास्क में sana makbul ने naezy को धोखा दिया और naezy को उन्होंने नॉमिनेट किया। जिन लोगों को ये नॉमिनेशन टास्क का प्रोसेस नहीं पता, एक बार फिर से हम आपको ब्रीफ में बता देते हैं कि घर के अंदर जो नॉमिनेशन टास्क हुआ उसके अंदर लोगों को पेयर में आना था। दो लोगों को bigg boss एक साथ बुला रहे थे और उन दोनों लोगों को दो चॉइस दे रहे थे। उन दो चॉइसेस में से जो दो लोगों को बुलाया गया था उनको आपसी सहमति से किसी एक नाम को सेलेक्ट करना था। अगर वो कोई नाम सेलेक्ट नहीं कर पाते तो वो दोनों खुद ही नॉमिनेट हो जाते। इस तरह का नॉमिनेशन टास्क लगभग आपने हर सीजन में देख रखा है पहले। इसी क्रम में सबसे पहले अरमान और दीपक को बुलाया गया। उनको जो ऑप्शन मिला विशाल और पौलोमी का, उन लोगों ने विशाल को नॉमिनेट कर दिया। साई केतन राव और जो sana sultan है उनको जो शिवानी और रणवीर का ऑप्शन मिला, उन्होंने शिवानी को नॉमिनेट किया। उसके बाद रणवीर और naezy गए, उनके पास chandrika और साई केतन राव का ऑप्शन था, उन्होंने chandrika को नॉमिनेट किया। उसके बाद chandrika और शिवानी जो है वो दोनों गए अंदर, उनको जो है munisha और दीपक जी के बीच में चूज करना था, उसने munisha को नॉमिनेट किया। फिर पौलोमी और munisha जो है वो आपस में गए थे, उनको जो है sana sultan और लवकेश kataria के बीच में चूज करना था, ये दोनों नहीं चूज कर पाए तो ये दोनों के दोनों ही नॉमिनेट हो गए। अब जो मेन नॉमिनेशन था जिसपे आज घर के अंदर काफ़ी बवाल हुआ, जिसके बाद naezy जो है काफ़ी हार्ट ब्रोकन थे, उसमें sana makbul और kataria को बुलाया गया था और उनको kritika malik और naezy में से किसी एक को चूज करना था। आप सबको पता है कि sana makbul naezy काफ़ी आपस में क्लोज दिखते हैं। naezy जो है काफ़ी उन पर ट्रस्ट करता है, उनको अपनी अच्छी दोस्त समझता है। sana makbul भी naezy को काफ़ी अपना अच्छा दोस्त बताती है। आपस में उन दोनों के काफ़ी सारे अच्छे मोमेंट्स जो है उसके रील्स भी आप लोगों ने देखे होंगे। वहाँ पर kataria कहता है कि मैं naezy को नॉमिनेट करना चाहता हूँ और sana makbul जो है वो naezy के लिए फाइट करने की जगह पे वो मान जाती है और kritika malik की जगह पे दोनों मिलके sana makbul और जो kataria है ये दोनों मिलके naezy को नॉमिनेट कर देते हैं। इसके बाद जब घर के अंदर naezy को ये बात पता चलता है कि sana makbul, जिसको वो अपना बहुत अच्छा दोस्त मानता था, उसने naezy के लिए फाइट नहीं किया, उसने गिव इन कर दिया kataria के कहने पे, उसने kataria के कहने पे कृतिका की जगह पे naezy को नॉमिनेट कर दिया। ये जानने के बाद जो है naezy बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रोकन हो गया, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया और घर के अंदर बाकी सारे लोग भी जो लोग थे, चाहे वो अरमान हो, चाहे साई केतन हो, चाहे फिर sana sultan हो, सबने ये कहा कि ये जो है naezy एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था sana makbul से, इसलिए उसकी हालत अभी इस तरह से ख़राब हो रही है, इसलिए वो इतना इमोशनल हो रहा है। क्योंकि अगर कोई और करता naezy को तो naezy को नॉमिनेशन का फ़र्क नहीं पड़ता। naezy को पता है कि उसके पीछे बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है, वो निकलने वाला नहीं है। लेकिन naezy जो काफ़ी इमोशनल हुआ, काफ़ी ब्रेकडाउन कर गया घर के अंदर, वो इसकी वजह से क्योंकि उसको बिट्रेयल लगा, उसको लगा कि sana makbul ने जो है उसको काफ़ी बिट्रे कर दिया है और ये चीज़ जो है naezy पचा नहीं पा रहा था। फिर हमने बाद में लाइव फीड में देखा कि munisha जो है वो साइड में ले जाके अपने जो उनका जो भी हीलिंग का प्रोसेस होता है उस तरह से वो naezy को हील करने की कोशिश कर रही थी, उनको समझा रही थी। फिर बात बात में हमें ये भी समझ में आया कि naezy जो है उसके बाद काफ़ी देर तक अकेले प्रे कर रहा था। उसने बताया कि जब मैंने प्रेयर किया उसके बाद प्रेयर के बाद मेरा थोड़ा मन शांत हुआ। उसके बाद munisha जी ने कहा उसको कि मैं कल सुबह तुमसे फिर बात करूँगी और जो भी मेरा टेक्निक है, चाहे वो एक इफेक्टिव है या नहीं है, मैं ट्राई करूँगी कि I will try to heal you. Munisha ji के बाद हमने देखा साई केतन राव और sana sultan ये लोग भी जो है naezy को पैम्पर करने की, उसको लाइट अप करने की कोशिश कर रहे थे। और इस बात पे चाहे शिवानी हो या अरमान हो, सारे के सारे घर वाले इस बात पे अग्री कर रहे थे कि इस sana sultan ने इसके साथ ऐसा किया, इसलिए इसको बिट्रेल लग रहा है, इसलिए इसको ज़्यादा हर्ट हो रहा है, वरना naezy जो है उसको बाहर जाने का या नॉमिनेट होने का कोई भी डर नहीं है उसको। और ये बात बिल्कुल फैक्ट है कि सना ने एक तरह से उसके पीठ पे छुरा भोंका है, इसीलिए इतना ज़्यादा जो है naezy घर के अंदर काफ़ी डाउन नज़र आया। और घर के अंदर जितने भी लोग हैं सबने एक स्वर में ये बात बोला, चाहे उसके साथ के साई केतन हो, sana sultan हो, या फिर आपकी munisha हो, या फिर इवन armaan malik, kritika malik हो, vishal pandey हो, सबने कहा कि अपने पूरे घर में सबसे प्योर हार्ट का जो आदमी है, जो सबसे प्योरेस्ट हार्ट का आदमी है वो naezy है। naezy के अंदर छल कपट चालाकी बिल्कुल भी नहीं है। वो पहले खुद भी बोल चुका है कि उसके अंदर चालाकी चतुराई टाइप की कोई भी चीज़ नहीं है और वो बहुत ही प्योर सोल का आदमी है। munisha ने कहा कि इस घर में जितने भी लोग हैं उन सब में सबसे प्योर सोल जो है वो कोई naezy है। तो naezy के साथ सना ने बहुत ही गलत किया। हम ये मानते हैं कि सना को इस बात पे डटे रहना चाहिए था, चाहे दोनों के दोनों नॉमिनेट हो जाते। कुछ लोग हमें ये ज्ञान दे रहे हैं कि उसने तो दिमाग लगाया, अगर वो नहीं मानती kataria की बात पे तो वो भी नॉमिनेट हो जाती, kataria भी नॉमिनेट हो जाता। भाई यही तो टेस्ट है इस गेम का, आपके पर्सनालिटी में कितना स्ट्रेंथ है, कितना कैरेक्टर है, यही तो इस गेम का पूरा का पूरा फंडा होता है bigg boss का। आपको याद होगा अगर आपने लॉकअप देखा होगा, लॉकअप में इसी तरह का एक सिचुएशन munawar faruqui के सामने आया था, जब munawar faruqui और एक किसी और को कहा गया था कि आप दोनों जो है मिलकर डिसाइड करो, नहीं तो दोनों नॉमिनेट हो जाएंगे। और वहाँ पे munawar faruqui ने कहा था कि मैं तैयार हूँ, मैं नॉमिनेट हो जाऊँगा, हो जाऊँगा, लेकिन मैं अपने दोस्त को नॉमिनेट नहीं करूँगा, चाहे जो करना है कर लो, मैं रेडी हूँ। अल्टीमेटली सामने वाला आदमी जो है वो गिव इन किया था, पर munawar faruqui बिल्कुल नहीं माना था, वो नॉमिनेट होने को भी तैयार था। तो sana makbul के अंदर भी अगर स्ट्रेंथ ऑफ कैरेक्टर होता तो वो डटी रहती, उसको अपने फ़ैन के ऊपर इतना भरोसा होना चाहिए था कि वो बॉटम में तो नहीं आएगी, उसके नीचे तीन चार और लोग आएंगे जिसको कि उनसे कम वोट मिलेगा। लेकिन sana makbul डर गई और उसने अपने दोस्त की कुर्बानी दे दी। इसके पीछे sana makbul की शातिरत है, चालाक दिमाग है, या फिर weekend ka vaar पे जो anil kapoor ने बताया कि kataria और विशाल और elvish आर्मी, ये सारे लोग जो है kataria को सपोर्ट कर रहे हैं, तो इसके चक्कर में कि मैं kataria के जो है लॉयल बन के रहूं, इस चक्कर में उसने किया। या जिस तरह से रफ्तार ने आके बोला कि पूरी की पूरी कम्युनिटी जो है naezy के पीछे खड़ी है, तो अंदर देख हम सब बाहर देख लेंगे, तो इस बात से वो naezy से इनसिक्योर होगी। रीज़न जो भी है, sana makbul ने हमारे अकॉर्डिंगली बिल्कुल ही गलत किया। वहाँ पे उनको फर्म खड़ा रहना चाहिए था, चाहे kataria भी नॉमिनेट हो जाता, वो भी नॉमिनेट हो जाती, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन वहाँ पर जो झुक गया वही आपका दिखाता है कि आप कितने स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी के हैं। आप जो है इस तरह से अपने दोस्त की कुर्बानी दे देंगे तो ये किसी भी इंसान को पसंद नहीं आएगा। या तो आप उसको दोस्त ही मत बोलो, स्टार्टिंग से ही आप ऐसा ट्रीट करो कि मेरे लिए घर वाले सारे के सारे बराबर हैं। लेकिन ये जो पूरा का पूरा जो आज हुआ, जिसके कारण naezy काफ़ी टूटा, इसमें आज जो sana makbul ने किया उससे sana makbul के लिए जो भी हमारे अंदर इज्जत थी वो पूरी की पूरी इज्जत ख़त्म हो गई। और हम bigg boss के मेकर्स को भी कहना चाहते हैं कि हमने सोचा था कि ये bigg boss ott3 जो है कोई नया सीज़न आपने बनाया है, लेकिन ये पूरा का पूरा ऐसा लग रहा है कि ये जो bigg boss ott3 है वो bigg boss ott 2 का एक पैरोडी सीज़न इन्होंने बना दिया है, जिसमें कि जो kataria है वो elvish का सस्ता चाइनीज़ वर्जन लगता है, एक डुप्लीकेट कॉपी लगता है, जो कि ना कि elvish की तरह फनी है, ना उसकी तरह जो है सेंसिबल है, कुछ भी नहीं है। बस उसी की एक्सेंट में बदतमीजी करना है, छपड़ीगिरी करना है, उसी को वो सोचता है कि मैं elvish बन गया हूँ, elvish को कॉपी कर रहा हूँ। उसके अलावा जो विशाल है वो जो abhishek malhan है उसकी सस्ती कॉपी लगता है कि मुझे ओपिनियन देना है, हर जगह ओपिनियन देना है, पर बात में कोई सीट पर ना हो, ज़बरदस्ती का लॉजिक देना है। और जो kataria का है उसका वो चमचा बन गया है। अभिषेक तो किसी का चमचा भी नहीं था abhishek malhan, लेकिन वो abhishek malhan का पैरोडी डुप्लीकेट सस्ता कॉपी लगता है। shivani kumari जो है manisha rani की जो एक पायरेटेड कॉपी लगती है, पर manisha rani तो जो बहुत हम्बल थी, पूजा भट्ट से अगर उसके डिफरेंसेस भी होते थे तो उनके मुंह पे वो उस तरह से बेइज्जती करके नहीं बोलती थी। ये shivani kumari तो किसी का भी इंसल्ट कर देती है, झूठ बोलती है, एक्टिंग करती है, ड्रामा करती है। तो ये manisha rani की कॉपी है, डुप्लीकेट कॉपी है, पर उसके जैसी बिल्कुल भी नहीं है। ये sana makbul जो है वो जिया शंकर की पैरोडी लगती है। जिस तरह से जिया शंकर ने अपने दोस्त अविनाश को, जैद हदीद को डिच किया था अपने गेम में बने रहने के लिए, उसी तरह से इसने आज naezy को डिच कर दिया।
एक munisha को पकड़ के लाए हैं जो कि बेबिका ध्रुवे की थोड़ी रिफाइंड, थोड़ी सी सोफिस्टिकेटेड वर्जन लगती हैं, काम उनका दोनों का वही है। तो ये पूरा का पूरा सीज़न जो है एक पैरोडी सीज़न लग रहा है। इस सीज़न में ओरिजिनलिटी बिल्कुल भी नहीं है। तो इसलिए हम उसके मेकर से भी ये कहना चाहेंगे कि आप इन सारे बकवास जो डुप्लीकेट पायरेटेड कॉपीज़ को आपने लाया है, इन सबको आप घर से बाहर फेंकिए और कुछ फ्रेश चेहरे लाइए, तो ही आपका ये सीज़न चलेगा, नहीं तो ये सीज़न चलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ऑलरेडी इसकी व्यूअरशिप बहुत कम है, हाइप ना के बराबर है इसकी। इस सीज़न को भगवान ही बचा सकता है अगर इसी तरह चलता रहा तो। payal malik को घर से बाहर निकाल दिया गया, जबकि उससे ज़्यादा बेवकूफ़ लोग घर के अंदर बैठे हुए हैं। ये जो भी sana makbul और naezy का जो इंसिडेंट हुआ है वो आप नेक्स्ट एपिसोड में देख लेंगे, पर ये हम अपनी तरफ से बता सकते हैं कि जो हमने आपको बातें बताई हैं वो कंफर्म है, घर में ऐसा ही हुआ है और sana makbul ने सही नहीं किया है बिल्कुल। आपको क्या लगता है? आपको लगता है कि sana makbul का kataria के कहने पे naezy को नॉमिनेट करना क्या सही डिसीजन था? आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.